कार्या कारी मुख्या न्यायदिश हिमाचल प्रदेश उच न्यालया मुख्या स्तरक्षक एवं कार्यकारी अधक्ष हिमाचल प्रदेश बिदिक सेवाई प्रादिकर्म धर्मचन चोधरी ने ग्राम बंचाय दुडी के गाम मताहनी में 3.5 लाख रुपे की लागल से नव निर्मित 5 मजिला EDR केंटर का उतिगाटन किया इस अबसर पर हिमाचल प्रदेश राजिया बिदिक सेवाई प्रादिकर्म के सोजने से जिला बिदिक सेवाई प्रादिकर्म हमिर्पूर द्वरा आयोजित कार्यकरम को संबोजित करते हुए उन्होंने कहा कि इस किंदर की सुब्दा से अब लोगों के बभीन तरह के मामलों को मद्धिस्ता से निपटने की सुब्दा मिलेगी इससे पहले जिला हमिरपूर में इस सुब्दा नहीं थी इससे लोगों को तबरित पर सस्ता न्याय मिलेगा और धन ततस में दोनों की बाचित होगी उन्होंने कहा कि परदेश में इस वर्ष कुल 1086 बवीन परकार के मामले ADR में प्रापत हुए जिसमें से 181 का निप्टारा किया गया है उन्होंने कहा कि हिमाचल परदेश में 11 ADR केंद्रों का निर्मान किया जा रहा है जिसमें से 7 केंद्र बनाई जा चुके हैं तता 4 अन्य केंद्रों का निर्मान किया जाएगा उन्होंने कहा परदीश में नई कोट खोलने के लिए भी परदीश सरकार में मामला उठाया गया है धू अक्तूबर से परदीश में तीन नई कोट केवल महिलाओं की सुब्दा के लिए खोले जा रहे हैं जहां पर मेला उत्पीडन से संबंदिक मामलों का ही निप्टारा किया जाए लोगों का नयाय परनाली में अधिक विश्बास बना रहे इसके लिए बेपरियासरत है एडियार केंद्रों के निर्मान का मुख्याव देश लोगों को तबरित बल सस्ता नयाय दिलाना है ताकि कोई भी नयाय से बंचित ना रहे इस अपसर पर बिरेंदर सी रजिस्टार जनरल हिमाचल उच नयला इस्वन सिंथ चौगल परदान सचिब कानून, प्रेम पाल रांटा सर्दस्य सचिब हिमाचल परदेश, राजिया बीदिक सेवाएं परदीकरन, जिला इभम सतर नयाय दिस, राकेश केथला तथा जिला बार एस्वोशेशन के परदान नरेश जस्वाल ने बीदिक सेवाएं परदीकरन के अंतगरत बविन कानूनी पहलों की बिस्तार से जानकारे दी सबसर पर, परसासनिक अधिकारी हिमाचल परदेश, राजिया बीदिक सेवाएं परदीकरन, गौरब महाजे, एसिस्टेंट सोली सिट जनरल ओफ इंडिया, राजिश शर्मा, सुवास जनरल असी जेम, उपयुक्त हरिकेश मीना, स्पी अर्जित से न्ठाकुर के अत्रिक् परदेश, राजिया बीदिकारी तथा अन्य गर्माने लोग भी उपस्तित थे। नहीं होती है, लेकिन किसी ब्यक्ति विशेश को सीवा विस्तार देकर उन सभी यूग्य ब्यक्तियों के करियर प्रवेशन पर एक ब्रेक लग जाता है। कि सेवा निवर्ट आयू बढ़ाना कोई समस्या का समदान नहीं है। जब 68 में ये सब डिटार होंगे तब भी तो फकैल्टी की कमी बैसे की बैसे ही मूँ खोलेर खड़ी होगी। इसलिए संग ने गुजारिस की है कि सेवा निवर्ट के आयू बढ़ाने की बजाए नो जवान यूबर डक्टरों की डिपेस मेवग तरिके से और सपनों के अंसार करके नए लोगों को आगे बढ़ने का मौका दिया जाए। संग ने आगे कहा कि कल चमबा में भी संग का प्रतनेदी मंडल उन से मिलकर इन मुद्धोबन उनका द्यान अकरशित करने की कोशिश करेगा और संग को माननी ये मुख्या मंत्री पर बरोसा है कि वो ही माचल की जनता और आने वाले युबा ही माचली डक्टरों के हीतों को देखते हुए हमारी इन मांगों को पूरा करेंगे मंडी पुलिस भीबाग ने नशात असकरों पर सिकंजा कशना सुरू कर दिया है स्पी मंडी के निर्देशा उनसार QRT और सदर पुलिस थाना की टेम सदर कशेतर में समेस में इपर गशत करती रहती है बहीं गुप्त सुचना के आदार पर सदर थाना की QR टीम ने मंडी शेहर के साथ लगते तलिया हर क्शेतर में एक कर्याने की दुकान से छापे मारी के दौरान अवैल सेराप की खेप ब्रामत की है सदर थाना परवारी बिनो ठाकुर ने बताया कि गुप्त सुचना के आदार पर जब कर्याने की दुकान की तलाशी लिए गई तो इसमें 18 पेटी आवैल शेराप की ब्रामत की गई है जिसमें 16 पेटी, देशी सेराप और 2 पेटी इंग्लिश शेराप की है उन्होंने बताया कि आरोपे के खिलाप मामला दर्शकर कारेवाई अमल में लाई जा रही है चमबा पुलिस का नशे के सोदागनों पर नकेल कसने का अवियर पूरे जोरूं पर है जिलाचमबा में पुलिस को नसे के खिलाब चलाए अपने अभियान में लगतार स्पलता मिल रही है पुलिस ने अपने इस अभियान में चरस की एक खेप को पकेऩे स्पलता हासल की है स्टेट नार्कोर्टिस्ट क्राइम कंट्रोल ब्यूरो दर्मशाला की टीम ने शाम को 702 ग्राम चर्स सहीत दो बेक्तियों को दुबोचा है पुलिस टीम को ये स्वलता बालू पुलपल लगाए नाके के दोरान मिली इस दोरान पुलिस ने दो लोगों की शक के अधार पता लासी ली तो उसके पास से 702 ग्राम चर्स ब्रामत हुई आरोपी पंजाब और लुदियाना की रहने वाले हैं पुलिस ने चर्स की केव के साथ आरोपी को गिर्पतार कर लिया है पुलिस इस बात की चार्मिन करने में जुट गई है कि बिक्ति इस चर्स को कहा से लाए थे और इसे कहा ले जा रही थे बही पुलिस ने NDPS Act के तहत मामला दर्श कर काईवाई शुरू कर दी है चमबा परशांग ठाकू ने कहा कि शांग को स्टेट नार्कोटिक क्राइम कंट्रोल यूनिट धर्मशाला की टीम में 702 ग्राम चर्स साथ दो लोगों को गिर्पतार किया है उन्होंने बताया कि ये सक्स बालू पुल के पास से जा रही थे और पुलिस को जब शक पड़ा था उसकी तलासी ले गई तो उनके पास से 702 ग्राम चर्श ब्रामत हुई है उन्होंने बताया कि नशे के खिलाव पुलिस का ये अवियर पिछले कई सालों से जारी है और पुलिस अपना बियान आने वलस में भी जारी रखेगी